नमस्कार दोस्तों, RCN job news channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की सबसे बड़ी खबर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की है। आप सभी को मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा बहुत सी भर्ती परीक्षाएँ आयोजित की गई हैं, लेकिन अभी तक उनका परिणाम जारी नहीं हो पाया है। दो साल, तीन साल से परिणाम लंबित हैं। परिणाम कब जारी होगा इसके संबंध में इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है। फिलहाल मैं आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूँ। अगर इसी तरह विभाग, जिस विभाग की भर्ती हो, अगर उस विभाग के अध्यक्ष लग जाएं तो भर्ती पूरी होने में समय नहीं लगेगा। आपको बता दें कि कोर्ट ने सात सौ उनतीस नवनियुक्त लैब टेक्नीशियन की नियुक्ति के लिए आदेश जारी किया है। इस आदेश का पालन करते हुए जल्द से जल्द लैब टेक्नीशियन को नियुक्ति पत्र देने की मांग स्वास्थ्य विभाग के महानिदेशक डॉक्टर रुकुम केस से की गई है। यूपी लैब टेक्नीशियन एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष सुरेश रावत, कमल कुमार श्रीवास्तव, शीर्ष मौर्य और संतोष जौहरी का प्रतिनिधिमंडल डीजी से मिला है। उन्हें लैब टेक्नीशियन से संबंधित मांग पत्र सौंपा गया है। प्रवक्ता सुनील कुमार ने बताया कि इनकी ज्वाइनिंग से कोरोना जांच में मदद मिलेगी। अगर इसी तरह जितनी भी भर्तियां हैं, चाहे एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट हो या अन्य भर्तियां हों, अगर उस विभाग के अध्यक्ष से मिला जाए, अगर अध्यक्ष आपका समर्थन करते हैं तो आप मानकर चलिए कि परिणाम बहुत जल्द जारी होगा। इसलिए आप भी जितने भी अभ्यर्थी हैं, विभाग के अध्यक्ष से बात करनी चाहिए, क्योंकि हर एक विभाग में कर्मचारी संघ के अध्यक्ष होते हैं। तो अगर आप उनसे बात करेंगे, अगर आपकी वे मदद कर सकते हैं, तो आप मानकर चलिए कि आपकी प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी होगी और आपको नियुक्ति भी जल्द से जल्द मिलेगी। जो सबसे पहले परिणाम आने वाला है, जो जानकारी मिली है कि जून माह में तकनीकी सहायक अनुदेशक भर्ती 2016 का परिणाम आएगा, उसके बाद केन सुपरवाइजर का परिणाम आएगा, एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट का परिणाम तैयार हो चुका है। लेकिन परिणाम आने के बाद भी आपको ज्वाइनिंग के लिए लंबे समय का इंतजार करना होगा, जिस तरह से ट्यूबवेल ऑपरेटर के अभ्यर्थी कर रहे हैं।